दुनिया भर में जितने पेड़ पौधे हैं सब अपने आप में बेहद उप्योगी हैं। उनके उगने से परयावर्ण को भी फाइदा होता है। लेकिन कुछ बेड़ पौधे ऐसे हैं जो अगर आपके आस्वास होगा हैं तो यह आपके लिए जी का जंजाल बन सकते हैं। यानि की बेहद ही हानिकारक हो सकते हैं। ऐसे ही एक घास है जिसका नाम राजनीतिक पार्टी के नाम से जाना जाता है। हम बात कर रहे हैं कॉंग्रेस घास यानिकी गौजर ग्रास की। यह घास भारत में उस वक्त आई जब देश आजाद हुआ अंग्रेज देश को छोड़ कर चले गए। उसी वक्त इस वी देशी घास ने भारत में अपनी चड़े जमाली। अब यह पड़ी तेजी के साथ यहां भैल रही है। क्रसी विग्यान केंदर नियामतपुर के क्रसी एक्सपर्ट डॉक्टर एंसित्रिपाठी ने बताया कि देश की आजादी के बाद सोने की चड़िया कहा जाने वाला हमारा देश दाने-दाने को मोहताज हो गया। भारत में आज की भारी कमी हुई तो वर्ष 1905 में भारत ने अमेरिका से गेहुं आयात किया। इसके लावा विदेशों से गेहुं का बीज भी मगाया। इसी दर्मियान गेहुं और विदेशी बीजों के साथ गाजर ग्रास भी वहरता गई। धीरे धीरे यह तेजी के जोवन हाजार नए पौधों के जन्व देती है। साहयाँपूर से लोकल 18 के लिए सिमरंजी सिंग्री पावर। हमारे देश में जैसे कि शुरू में जब हमारा देश आजाद हुआ उसके बाद जो बहुत सारे जो हमारे विदेशों से आते थे जो एक जो गेहुं भी जो हमारा पील 480 के अंतरगत जो है विदेशों से मंगाया जाता था तो उसी के अंतरगत जो खाद्यान जो यहां पर बीज भी आया और 1955 में यहां पर देखा गया है तो 1955 के बाद से धीरे धीरे यह काफी बढ़ता हुआ और आज की इस्तिति है कि बहुत जादा यह हमारे देश में सड़कों पर यह दिखाई पढ़ने लगा है कितनी पढ़ने से इसका समझे कि यह तीन से चार महिने में अपना पूरा जीवन चकर पूरा कर लेता है और समझे एक बर्ग मीटर में इसके पौधे से करीब एक लाग चगवन हजार सीट पैदा हो जाते हैं तो इतनी तेजी से यह फैलता है और इसका देखा जाता है कि यह सिरुआत में इसमें जमाव भी होता रहता है उसके बाद इसमें फ्लावरिंग भी आता है और फिर मेचोर्टी भी रहता है तो तिले मेत्या हो दुखार, दमा आदी हो जाता है, पसुओं के लिए भी बहुत ज्यादा नुकसान दार होता है, कि जो इसमें अगर इसके पसुओं खिलाते हैं, तो दूद में इसके कड़ुआ पना आ जाता है, तो पसुओं के संपर्ग में आता है, तो उनके उपर भी जो तचा में तो इसलिए पसुओं में भी ये काफी नुकसान दायक है, और हमारे मनुस्यों के लिए तो नुकसान दायक है ये,